हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही magnet brains Hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ cbse बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको किसी भी तरह की कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो इस जानकारी के साथ चलिए शुरू करते हैं आज का Topic. तो बच्चों, हम बात कर रहे थे अपने पार्ट दो की, और पार्ट दो जो है वो है हमारा वस्तुओं के समूह बनाना। तो वस्तुओं के समूह बनाना में हमने देख लिया था कि हमारे चारों तरफ किस तरह की वस्तुएं पाई जाती हैं और वो वस्तुएं किस पदार्थों से बनी होती हैं। हमने अलग-अलग पदार्थों की भी कई वस्तुएं देख ली थी। आज हम बात करने वाले हैं पदार्थों के गुण के बारे में। ये पदार्थ जो हैं जिनसे वस्तुएं बनी होती हैं, इनके कौन-कौन से गुण होते हैं, आज हम इस पे बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे अपने किताब में दी हुई क्रियाकलाप एक, मतलब कि हमारे पाठ दो में जो हमको एक क्रियाकलाप दी हुई है, थोड़ा सा हम उसके माध्यम से वस्तुओं को समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, क्रियाकलाप एक में हमसे क्या कहते हैं। आइए अब हम अपने चारों ओर से जितनी संभव हो सके उतनी वस्तुएं एकत्र करते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये हमसे क्या बोल रहे हैं कि अपने चारों तरफ देखिए और चारों तरफ से आपको जो जो भी वस्तुएं मिलती हैं उन सभी को इकट्ठा कर लीजिए। हम में से प्रत्येक अपने घर से प्रतिदिन उपयोग होने वाली एक वस्तु ला सकता है तथा कुछ वस्तुएं कक्षा के कमरे से अथवा विद्यालय के बाहर से एकत्र कर सकता है। अब और क्या क्या कह रहे हैं कि इसमें आप क्या कीजिए कि आप अपने घर से हर बच्चा, आपके स्कूल में अगर आप ये एक्टिविटी कर रहे हैं तो हर बच्चा अपने घर से कुछ ना कुछ सामान लेकर के आएगा। कैसे सामान? जो वो डेली यूज़ करता है, मतलब कि वो दैनिक जीवन में अपने उपयोग करता है। उसके साथ ही और कैसी वस्तुएं हम लेंगे, अपनी कक्षा में, अपनी क्लास में देखिए कि आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं और उनको भी आप इकट्ठा कर लेंगे। और क्या करेंगे, आप अपने विद्यालय के बाहर या फिर विद्यालय अपने कक्षा के बाहर भी जा कर के देख सकते हैं और आपको किस प्रकार की वस्तुएं मिलती हैं उनको भी ला करके इकट्ठा कर सकते हैं। फिर क्या करना है, हमारे इस संग्रह में हमारे पास क्या होगा, फिर आपको अपना ये पूरा संग्रह देखना है, ठीक है। ये जो आपने इकट्ठा किया है सारी चीज़ें, इनको देखना है कि इसमें हमारे पास क्या-क्या चीज़ें आ गई।
चौक होगी, पेंसिल होगी, नोटबुक होगी, रबड़, डस्टर, हथौड़ा, कील, साबुन, पहिए का आरा, बैट, माचिस की डिब्बी, नमक एवं आलू, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो हम क्या करते हैं, हम अपने दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं, तो यही सब चीज़ें हम लेके आएंगे। तो लगभग लगभग सेम चीज़ें ही होंगी। आप भी अगर ये सब इकट्ठा करेंगे तो इनमें से कुछ ना कुछ चीज़ें तो आपके पास भी होंगी। जैसे आप भी अपनी पेंसिल ले लेंगे, अपनी नोटबुक ले लेंगे, रबड़ ले लेंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है जब हम इकट्ठा कर लेंगे तो फिर हम क्या करेंगे, हम वस्तुओं की एक ऐसी सूची भी बना सकते हैं जिनके बारे में हम केवल सोच ही सकते हैं। ये सारी चीज़ें तो हमने क्या की, ये सारी चीज़ें तो हमें जो दिखी अपनी आंखों से हम उठा के लेके आए और हमने इकट्ठा कर ली। लेकिन हम कुछ ऐसी चीज़ें भी तो सोचेंगे कि काश हम ये चीज़ भी ला सकते। तो ऐसी चीज़ें जिसको हम अपने पास नहीं लाकर इकट्ठा कर सकते या अपनी कक्षा में या किसी कमरे में लाकर इकट्ठा नहीं कर सकते, आप कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में भी सोचेंगे। तो ऐसी चीज़ों की, की आपको एक अलग से क्या बनानी है, एक अलग से सूची बना लेनी है कि मैं इनको ला तो नहीं सकता या फिर सकती, लेकिन मैं यहाँ पे इनको लिख लेता हूँ या फिर लिख लेती हूँ, ठीक है। तो इसके बाद क्या है, अगर वो उदाहरण के तौर पे बात करें तो ऐसी चीज़ें क्या हो सकती हैं, वृक्ष हो गए, दरवाजे हो गए, ट्रैक्टर हो गया, दीवार हो गई, सड़कें हो गई। अगर हमारे दिमाग में ऐसी चीज़ें आती हैं तो क्या हम इनको <coughs> सॉरी तो क्या हम इनको उठा कर ला सकते हैं? क्या हम किसी पेड़ को बाहर से उठा के ला सकते हैं? किसी पहाड़ को उठा के ला सकते हैं? किसी नदी को उठाकर ला सकते हैं? या हम बात करें किसी सड़क की, दीवार की, या बड़ी-बड़ी बस और ट्रेन की, तो क्या हम इनको उठा के ला सकते हैं? तो हम इनको नहीं ला सकते। पर अगर हमारे दिमाग में ऐसी कुछ वस्तुएं आए तो उनकी भी सूची हम बना लें। क्यों? क्योंकि आगे हम इन वस्तुओं को समूह में बांटेंगे, इनके पदार्थों के बारे में जानेंगे और इनके पदार्थों के गुणों के बारे में जानेंगे। तो ठीक है, ये वाली एक्टिविटी हमने यहाँ तक की। आगे देखते हैं। आगे ये कहते हैं कि इस संग्रह से उन सभी वस्तुओं को पृथक कीजिए जो कागज अथवा लकड़ी से बनी हुई हैं। अब मैं काम करती हूँ, जो हमने पहले बहुत सारी चीज़ें देखी हैं ना, इनको मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ, जिससे हम क्या करेंगे, हम भी इनका समूह बनाने की कोशिश करेंगे। चौक, फिर क्या है, पेंसिल, ठीक है, फिर नोटबुक, इसके बाद क्या है, रबड़, रबड़ के बाद है डस्टर, डस्टर के बाद है हथौड़ा, हथौड़ा के बाद हम बात करेंगे कील, साबुन, कील, साबुन, पहिया, और क्या है, बैट, माचिस, तो बैट हो गया, माचिस हो गई, माचिस की डिब्बी है ना, तो माचिस की डिब्बी, क्योंकि माचिस में तो तीली भी आ सकता है, तो हम बात कर रहे हैं डिब्बी की, क्योंकि माचिस की डिब्बी अलग पदार्थ से बनी होती है और माचिस की तीली अलग पदार्थ से बनी होती है। नमक एवं आलू, ठीक है भाई, नमक एवं आलू। अब देखिए हमने सारी वस्तुएं यहाँ पर एक सूची में लिख ली हैं, ठीक है। अब इन्होंने हमसे क्या बोला कि आप क्या करिए, इन सभी वस्तुओं को पृथक कीजिए जो कागज अथवा किससे बनी है, लकड़ी से बनी है। तो एक काम करते हैं, जो कागज से बनी हुई है उन्हें मैं ग्रीन कलर से टिक करती हूँ। क्या चौक कागज से बनी हुई है? नहीं। पेंसिल भी नहीं। नोटबुक जो है वो किससे बनी है? वो कागज से बनी हुई है। आगे देखिए, रबड़, डस्टर, हथौड़ा, कील, साबुन, पहिए का आरा, बैट, माचिस की डिब्बी किससे बनी होती है? कागज से बनी होती है। नमक और आलू, भाई कागज से बनी हुई वस्तुएं तो मुझे दो ही मिली, तो मैंने दो को टिक कर लिया। अब मैं बात करूंगी लकड़ी से बनी हुई वस्तुओं की। तो लकड़ी से जो बनी हुई वस्तुएं हैं उसे मैं किससे टिक करूंगी? उसे मैं येलो से टिक करूंगी, मतलब पीले कलर से। चौक क्या लकड़ी से बनी होती है? नहीं। पेंसिल बिल्कुल बनी होती है लकड़ी से। रबड़ लकड़ी से नहीं बनी होती, पर जो हमारा डस्टर होता है वो लकड़ी से बना होता है। हथौड़ा दो चीजों से मिलकर बना होता है। हथौड़े की अगर बात करूं तो ये लकड़ी से भी बना होता है, क्योंकि इसके नीचे का जो हैंडल होता है वो लकड़ी का होता है और आगे का जो होता है वो धातु से बना होता है। तो लकड़ी इसमें है तो हम लकड़ी लगा देंगे। कील लकड़ी से नहीं बनती, साबुन लकड़ी से नहीं बनती। पहिए का आरा जो होता है, अगर हम बात करें ये पहिए के आरे की बात करें तो पहिए देखिए दो या तीन तरह के होते हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पे लकड़ी के पहिए की बात कर लें तो ये भी लकड़ी से <coughs> बना हो सकता है। बैट बिल्कुल लकड़ी से बना होता है, नमक लकड़ी से नहीं बना होता, आलू भी लकड़ी से नहीं बना होता। तो हमने इनके कहे अनुसार कागज और लकड़ी से बनी वस्तुओं को अलग-अलग कर दिया। इस प्रकार आप सभी वस्तुओं को दो समूहों में बांट सकते हैं। अब हमारे पास एक समूह हो जाएगा और दूसरा समूह हो जाएगा। इनमें एक समूह की सभी वस्तुएं कागज अथवा लकड़ी से बनी हैं तथा दूसरे समूह की वस्तुएं इन पदार्थों से नहीं बनी हैं। बिल्कुल देखिए यहाँ पर ये सारी चीजों, इन सारे जो लिखे हुए हैं इनको हम अलग कर दें, लकड़ी और कागज वालों को, तो ये तो अलग हो जाएंगे, और जो बच गए जिनको अब मैं क्या कर रही हूँ, ब्लू से सर्कल कर देती हूँ। ये सब जो हैं ये लकड़ी या फिर कागज से बने हुए नहीं हैं, ये जिन पदार्थों से बने हैं वो बिल्कुल अलग हैं, ठीक है।
तो इनको देख लीजिए, अगर मैं सूची बनाने जाऊंगी तो ये सारी चीज़ें तो अलग हो जाएंगी, लकड़ी एवं कागज वाली, और ये जो लकड़ी एवं कागज से नहीं बने ये एक अलग साइड चले जाएंगे। ठीक है, आगे क्या होगा, हम खाना पकाने में उपयोग होने वाली वस्तुओं को पृथक कर सकते हैं। अब इसी तरीके से जैसे इन्होंने हमें यहाँ पर वस्तुओं को अलग करना, पृथक करना सिखाया, इसी तरह से हम एक और जगह ये क्रियाकलाप कैसे कर सकते हैं। जब हम खाना बनाने जाते हैं तो वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग करते हैं, तो हम उनकी भी अलग-अलग सूची बना सकते हैं। जब खाना बनाने जाते हैं तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो किससे बनी होती है, धातुओं से बनी होती है, कुछ लकड़ी से बनी होती होगी और कुछ ऐसी होती होगी जो इन दोनों से ही नहीं बनी होती होगी। तो इस तरह की सूची आप अपने घर पर भी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। इस क्रियाकलाप को भी हमने करके देख लिया। अब हमारे पास आ जाती है क्रियाकलाप नंबर दो। अब ये हमें एक और क्रियाकलाप करने के लिए कहते हैं। तो इसमें क्या कहते हैं कि सारणी में कुछ सामान्य पदार्थों की सूची दी गई है। आपको यहाँ पे एक सारणी दी गई है और यहाँ पर कुछ पदार्थों की सूची दी है। इनके अतिरिक्त अपनी जानकारी के और अधिक पदार्थ आप इस सारणी के कॉलम एक में जोड़ सकते हैं। यहाँ पे हमको देखिए, इस सारणी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे वस्तुएं दी हुई हैं और ये पदार्थ जिनसे ये बनी हैं। तो इस सारणी के एक कॉलम में तो हमको ऐसी कुछ वस्तुएं दे दी गई हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे प्लेट की बात हुई है, यहाँ पे पेन की बात हुई है <clears throat> और यहाँ पे ये पूछ रहे हैं कि ये वस्तुएं किन पदार्थ से मिलकर बनी हुई हैं। तो देखिए अगर हम प्लेट देखें तो प्लेट किन किन पदार्थ से बन सकती है, तो प्लेट इस्पात की बन सकती है, कांच की भी बन सकती है, <clears throat> प्लास्टिक की भी बन सकती है, अन्य कोई तो बिल्कुल प्लेट जो है वो धातु से भी तो बन सकती है, क्योंकि हमारे घरों में जो प्लेट स्टील की प्लेट होती है वो किससे बनी होती है, वो धातु से बनी होती है। ऐसे ही ये बात कर रहे हैं पेन की, तो पेन हमारे किससे बने होते हैं, पेन प्लास्टिक से बना होता है और कुछ पेन धातु से भी बने होते हैं। ठीक है, इसके अलावा अब हम और क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पे मैं एक वस्तु लिख लेती हूँ और मैं लिख लेती हूँ टेबल, और दूसरी वस्तु मैं क्या लिख लूँ, दूसरी वस्तु मैं लिख लेती हूँ किताब। तो अगर मैं बात करूँ टेबल की, तो टेबल किससे बनी होती है, टेबल बनी होती है लकड़ी से। तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगी, लकड़ी। और लकड़ी के साथ ही और किससे बनी होती है, तो लकड़ी के साथ ही बनी होती है धातु से।
ठीक है, तो लकड़ी और धातु से हमको टेबल मिल सकती है। अगर मैं बात करूं किताब की, तो किताब किससे बनी होती है? कागज से। तो पदार्थ में क्या आ जाएगा? कागज। तो इस तरीके से आप कुछ अलग पदार्थ और कुछ अलग वस्तुएं भी ले सकते हैं। ठीक है, तो ये क्रियाकलाप भी हमने कर ली। आगे देखते हैं कि कुछ और भी करना है क्या। तो अरे इन्होंने तो आगे हमें और भी कुछ कुछ दे दिया, तो पढ़ते हैं। अब प्रयास करके अपनी जानकारी की दैनिक उपयोग में आने वाली उन वस्तुओं के बारे में विचार कीजिए जो मुख्यतः इन्हीं पदार्थों से बनी है और इन्हें कॉलम टू में सूचीबद्ध कीजिए। अब देखिए बच्चों, अभी इन्होंने हमको इस साइड वस्तुएं लिख के दिया था और एक साइड पे हमसे पदार्थ पूछे थे उनके, लेकिन अब इन्होंने जस्ट अपोजिट कर दिया, जस्ट उल्टा कर दिया। क्या कर दिया इन्होंने, इस साइड पदार्थ दे दिए और कहा उससे बनी हुई जितनी भी वस्तुएं हैं या फिर जितनी ज़्यादा वस्तुएं आप जानते हैं उनको बताइए। ठीक है, तो जैसे पहला आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया है लकड़ी, और लकड़ी से बनी हुई क्या क्या वस्तुएं होती हैं, कुर्सी होती है, मेज होता है, हल होता है, बैलगाड़ी होती है और इसके पहिए भी लकड़ी से बने हुए होते हैं। अगर मैं बात करूं कागज की, तो पुस्तकें, नोटबुक, समाचार पत्र, खिलौने, कैलेंडर, ये सभी किससे बनते हैं? कागज से बनते हैं। अगर अब इन्होंने हमें एक पदार्थ दे दिया चमड़ा, तो चमड़े से कौन-कौन सी वस्तुएं बन सकती हैं? तो चमड़े से क्या बन सकता है? चमड़े से बन सकते हैं बैग। बैग के अलावा बात करें तो जूते और बेल्ट। और क्या बन सकता है? तो कुछ जैकेट भी आपने देखी होंगी, तो वो भी किससे बनती हैं? चमड़े से बन जाती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने कई सारी चीजें ऐसी लिख दी जो किससे बनती हैं? चमड़े से। अब अगर हम बात करें प्लास्टिक की, तो प्लास्टिक से क्या-क्या बन सकता है? घरों में जो हमारे बाल्टियां यूज होती हैं वो किससे बनी होती हैं? वो बनी होती हैं प्लास्टिक से। पेन हो गए प्लास्टिक के। आपका जो पेंसिल बॉक्स होता है वो भी तो बना होता है प्लास्टिक से। इसके अलावा कुछ खिलौने जो होते हैं वो भी किससे बने होते हैं? वो भी बने होते हैं प्लास्टिक से। ठीक है, तो ये हो गए प्लास्टिक से बने हुए कुछ वस्तुएं, प्लास्टिक पदार्थ से। अब आगे देखिए क्या दिया है, नेक्स्ट हमको दिया हुआ है रुई से। तो चलिए रुई पदार्थ से बने हुए भी वस्तुएं हम देख लेते हैं। तो रुई से क्या-क्या बन सकता है भाई? रुई से तकिए बन सकते हैं, ठीक है। रुई के प्रयोग से भी कुछ खिलौने बनते हैं जिनको हम सॉफ्ट टॉय बोलते हैं, है ना। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ खिलौने।
और रुई से क्या बन सकता है, आप कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए बच्चों, ये टेबल हमने यहाँ पर भर ली है, आप अपने हिसाब से भी इसको भर सकते हैं और जो बच्चे इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। ठीक है, अब इसके आगे हम देखते हैं कि इस क्रियाकलाप के बाद हमसे और क्या कहा गया है। तो देखिए, ये तो हमारी क्रियाकलाप एक और क्रियाकलाप दो दोनों हो गई। दोनों में ही उन्होंने हमें बताया कि वस्तु अलग-अलग पदार्थ से बनी होती है। हम उन पदार्थों को अलग कर सकते हैं, अलग-अलग पदार्थ की अलग-अलग वस्तुओं की सूची बना सकते हैं, समूह बना सकते हैं, उनको अलग कर सकते हैं। अब हम और जानते हैं पदार्थों के गुणों के बारे में। सभी पदार्थों के कुछ विशिष्ट गुण होते हैं, इन्हीं गुणों के कारण पदार्थों में भिन्नता पाई जाती है। अब हम बात करें अगर तो जितने भी पदार्थ होते हैं ये क्या होते हैं, इनके कुछ ना कुछ विशिष्ट गुण होते हैं, इनकी अपनी अपनी क्या होती है, क्वालिटी होती है, और इन्हीं गुणों के कारण इनमें अलग-अलग भिन्नता देखने को मिलती है। हम कैसे पता करेंगे, हम इनमें अंतर कैसे खोजेंगे, इनके गुणों के कारण खो-, खोजेंगे। ठीक है, तो पदार्थों के कुछ सामान्य गुण निम्न हैं। अब अगर हम बात करें कि इन पदार्थों में कौन से ऐसे गुण होते हैं, तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऐसे गुण दिए हुए हैं। तो पहले गुण की अगर मैं बात करूं तो वो है <coughs> दिखावट। तो दिखावट से मतलब क्या है? तो दिखावट से मतलब है कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो क्या होते हैं, दिखने में अलग होते हैं, दिखने में अलग। ठीक है, अब दिखने में अलग कैसे? कुछ जो होते हैं वो बहुत चमकीले होते हैं, है ना, कुछ में चमक देखने को मिलती है और कुछ अगर हम देखें तो उसमें चमक नहीं होती है, मतलब कि कैसे होते हैं, डल होते हैं, है ना। तो ऐसे पदार्थों में दिखने में उनमें क्या होती है, उनकी दिखावट में भिन्नता पाई जाती है। दूसरे गुण की बात करें तो कठोरता। अब कठोरता में क्या होता है कि कठोरता में कुछ जो होते हैं वो तो बहुत कठोर होते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं, कुछ जो हैं वो कैसे होते हैं, वो होते हैं बहुत कठोर, और कुछ जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो होते हैं मुलायम, मतलब कि उनकी कठोरता क्या होती है, कम होती है। तो क्या आपको आपके आसपास जितनी भी वस्तुएं दिखती हैं क्या वो सब कठोर होती हैं? ऐसा ज़रूरी नहीं, कुछ मुलायम भी होती हैं और कुछ कठोर भी होती हैं। अगर मैं बात करूं लकड़ी की और रुई की, तो लकड़ी से बनी हुई सारी चीज़ें कठोर होंगी, वहीं रुई से बनी हुई सारी चीज़ें मुलायम होंगी। तो कठोरता भी सब पदार्थों की अलग-अलग होती है। इसके बाद आगे हम बात कर लेते हैं विलेय एवं अविलेय की। तो विलेय और अविलेय क्या होता है?
तो विलेय और अविलेय जो है ये होता ये है, विलेय में क्या होता है, कोई भी चीज जो है वो अगर मान लीजिए हम पानी में उसे घोल रहे हैं तो वो घुल जाती है, तो इसे हम क्या कहते हैं, विलेयता। ठीक है, अगर कोई पदार्थ पानी में घुल जाता है तो उसे क्या कहते हैं, विलेयता। वहीं अगर कोई पदार्थ पानी में नहीं घुलता है तो ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी अविलेयता। क्या कहलाएगी, अविलेयता। ठीक है, तो विलेयता और अविलेयता का मतलब समझ में आया कि विलेय क्या होते हैं और अविलेय क्या होते हैं। तो कुछ पदार्थ तो ऐसे होंगे जो विलेय हो जाएंगे, लेकिन कुछ पदार्थ ऐसे भी होंगे जो अविलेय नहीं होंगे। तो ये गुण जो होता है ये क्या कहलाता है, ये विलेयता कहलाता है। आगे देखिए, वस्तु जल में तैर या डूब सकती है। अब इसका एक गुण ये भी होता है कि कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जो पानी में क्या करती हैं, तैर जाती हैं, तैरने लगती हैं। क्यों तैरने लगती हैं? क्योंकि ये हल्की होती हैं। और कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो पानी में क्या हो जाती हैं, डूब जाती हैं। क्यों? क्योंकि ये भारी होती हैं। तो इससे क्या पता चला, कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो हल्के होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो भारी होते हैं। तो पानी में इनके जो कुछ तैर जाती हैं, कुछ नहीं तैरती हैं, इनके इस गुण को हम क्या कहते हैं, उत्प्लावकता। ठीक है, तो ये भी क्या है, एक पदार्थ का गुण है। आगे बात करेंगे पारदर्शिता। तो पारदर्शिता ऐसा गुण है, देखिए पारदर्शिता का मतलब ये होता है कि कभी-कभी समझिए आपके सामने एक कांच है, ठीक है, तो कुछ चीजें जो हैं अगर इसके पीछे से की चीजें हमको दिखाई दे रही हैं तो ये कांच कैसा है, ये कांच पारदर्शी है। ठीक है, कैसा है ये कांच, पारदर्शी है। जब हमें सेम चीजें आर पार दिखाई दे रही है, अगर मान लीजिए उस पार पे यहाँ पर एक सेब रखा हुआ है और यहाँ पर वो सेब आप यहाँ से खड़े होकर देख सकते हैं, आपको दिख रहा है कि वो वहां पे सेब रखा हुआ है, तो ये हो गया पारदर्शी। अगर आप उस सेब को नहीं देख पा रहे हैं, नहीं देख पाते, तो क्या हो जाएगा, वो अपारदर्शी। ठीक है, तो इसी प्रकार कुछ चीजें अगर हम बात करें पारदर्शी, तो यहाँ पे क्या रखा होगा, यहाँ पर रखा होगा कांच।
और इस कांच का गुण क्या हो गया कि ये कांच कैसा है, ये कांच पारदर्शी है। तो इस कांच का गुण है कि पारदर्शी है, मतलब कि पारदर्शिता गुण को दिखाता है। तो इसी तरह से ये कुछ सामान्य गुण हैं जो पदार्थों में होते हैं और इन्हीं गुणों की वजह से हम पदार्थों को अलग-अलग कर पाते हैं, क्योंकि कुछ में ऐसे गुण होते हैं और कुछ में ऐसे गुण नहीं होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो अब हम बात करते हैं पदार्थों के पहले गुण की, जो कि क्या है, जो है दिखावट। तो दिखावट में अगर हम बात करें, सभी पदार्थ एक दूसरे से भिन्न <coughs> दिखाई देते हैं। अब जितने भी पदार्थ होते हैं सब एक जैसे तो नहीं दिखते। अगर एक जैसे दिखते तो हम फिर उनका प्रयोग कैसे करते? अगर समझिए पेन और पेंसिल एक जैसी दिखती तो जब आपको पेंसिल का प्रयोग करना होता तो भी आप पेन को उठाते, और जब आपको पेन का प्रयोग करना होता तो भी आप पेन को उठाते। तो क्या हम अपने उपयोग, जैसे हमें पेंसिल का उपयोग करना है, बार बार हम पेन उठा रहे हैं, तो अपने उपयोग के अनुसार हम चीज़ों का प्रयोग कर ही नहीं पाते। तो इसीलिए सारे पदार्थ जो होते हैं वो एक दूसरे से कैसे होते हैं, भिन्न दिखाई देते हैं। लकड़ी तथा लोहा दोनों एक दूसरे से भिन्न दिखाई देते हैं। उसी प्रकार कोयला तथा सोना एक दूसरे से भिन्न दिखाई देता है। <coughs> अब यहाँ पे ये बात किसकी कर रहे हैं, लकड़ी और लोहा, ये दोनों एक दूसरे से कैसे दिखते हैं, बिल्कुल अलग दिखते हैं। लकड़ी अलग दिखती है, लोहा अलग दिखता है। वहीं बात करें दूसरी चीज, कोयला और सोना, तो कोयला बिल्कुल अलग होता है और सोना बिल्कुल अलग होता है। पर देखिए, लेकिन लोहा तथा सोना में कुछ समानताएं हैं। उसी प्रकार लकड़ी तथा कोयले में भी कुछ समानताएं हैं। अब अगर इन पदार्थों में देखें तो देखिए लकड़ी और जो कोयला है इनमें कुछ कुछ समानताएं हैं, वहीं लोहा और जो सोना है उनमें कुछ कुछ समानताएं हैं। जबकि अगर हम बात करें लकड़ी और लोहा की तो इनमें कोई समानता नहीं है, और कोयला और सोना में कोई समानता नहीं है। पर क्या लोहा और सोना एक जैसा दिखता है? तो नहीं, लोहा और सोना दोनों एक जैसे नहीं दिखते, पर इसमें कुछ समानता है। क्या समानता है? ये जो दोनों चीजें हैं ये किससे बनी हुई हैं? ये बनी हुई हैं धातु से, तो इनमें एक समानता हमको दिखाई देती है। वहीं अगर हम लकड़ी और कोयले की बात करें तो ये दोनों बनी हुई हैं किससे? लकड़ी से ही बने हुए हैं। ठीक है, अगर मैं बात कर लेती हूँ, चलो ये लकड़ी नहीं लिखती हूँ, तो एक काम करती हूँ, मैं बोल देती हूँ कि दोनों बने हैं किससे? वृक्ष से। वृक्ष में क्या होती है? लकड़ी होती है, है ना। तो वृक्ष से जो लकड़ी, पेड़ों से, पेड़ की जो लकड़ी होती है वही लकड़ी हम प्रयोग में करेंगे। और कोयला जो होता है वो पेड़ों के बहुत पुराने अवशेष होते हैं, तो वो भी लकड़ी ही होती है एक प्रकार की। ठीक है, तो लकड़ी और कोयले में भी एक तरह की समानता देखने को मिलेगी। कैसे? क्योंकि लकड़ी भी हल्की होती है, कोयला भी हल्का होता है।
लकड़ी को भी जलाया जा सकता है और कोयले को भी जलाया जा सकता है। तो इस तरह से कुछ गुणों की समानता इन दोनों में दिखेगी। और लोहे और सोने में क्योंकि वो धातु से बनी होती हैं तो उनमें भी कुछ समानताएं दिखेंगी। आगे देखते हैं, लोहा और सोना में एक विशेष प्रकार की चमक होती है, लेकिन लकड़ी और कोयले में चमक नहीं होती है। तो देखिए ये भी एक भिन्नता है कि लोहा और सोना जो है वो क्योंकि धातु से बने हुए हैं तो उनमें आपको एक विशेष प्रकार की चमक देखने को मिलेगी, और लकड़ी और कोयले की बात करें तो उन दोनों में चमक नहीं देखने को मिलेगी। वैसे पदार्थ जिनमें एक विशेष प्रकार की चमक होती है वो क्या कहलाते हैं? वे धातु कहलाते हैं। तो धातु अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे? ऐसे पदार्थ जिनमें एक विशेष प्रकार की चमक होती है वे धातु कहलाती हैं। ठीक है, आगे देखिए, ये चमक धात्विक चमक कहलाती है। और अगर हम इस चमक की बात करें तो ये कौन सी चमक कहलाती है? ये धात्विक चमक कहलाती है। तथा जिनमें चमक नहीं होती वे क्या कहलाते हैं? वे अधातु कहलाते हैं। तो मतलब जिसमें चमक होती है वो धातु कहलाती हैं, और जिन वस्तुओं में चमक नहीं होती वो क्या कहलाती हैं? वो अधातु कहलाती हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ आया? आगे देखते हैं, विशेष चमक अर्थात धात्विक चमक वाली वस्तुओं का समूह। अब हम ऐसे पदार्थों की या ऐसे वस्तुओं की बात करेंगे और उनके समूह बनाएंगे जिसमें या तो चमक होगी और जिसमें धात्विक चमक होगी। ठीक है, तो देखिए लोहा, सोना, एल्यूमिनियम, तांबा, चांदी आदि में क्या होता है, इन सभी में एक विशेष प्रकार की चमक देखने को मिलती है। ठीक है, ये सभी अलग-अलग तरह से चमकते हैं। चूंकि इनमें धात्विक चमक होती है ये धातु कहलाते हैं। अब इन सभी में क्या होती है, एक विशेष चमक होती है। कैसी होती है? धात्विक चमक होती है। इसी वजह से इन सभी को हम क्या बोलते हैं, इन सभी को हम धातु बोलते हैं। अगर आपसे धातु के उदाहरण पूछ लिए जाएं तो आप यही बताएंगे, लोहा, सोना, एल्यूमिनियम, तांबा, चांदी, ये सब क्या होते हैं, ये सभी धातु होती हैं। कुछ धातु वातावरण के प्रभाव के कारण अपनी चमक खो देती हैं। अब वहीं अगर मैं बात करूं कुछ धातुओं की तो क्या होता है, कभी-कभी हम धातु को पहचान नहीं पाते। क्यों? क्योंकि जब वो वातावरण में रहती हैं तो उसके प्रभाव में आकर के वो अपनी धात्विक चमक जो है वो खो देती हैं। परंतु ये प्रभाव केवल उन धातुओं के ऊपरी परत पर पड़ता है। लेकिन अगर हम बात करें इस प्रभाव की तो ये जो उनकी चमक पे असर दिख रहा है वो सिर्फ उनकी ऊपरी परत पे ही दिख रहा है। जैसे मैं यहाँ पे बना के दिखाती हूँ, मान लीजिए ये मेरे पास एक लोहे का कोई बॉक्स जैसा है, ठीक है। अब इस पे ये रखा हुआ है बाहर और इस पे क्या हो रहा है, वातावरण का प्रभाव पड़ रहा है। और मान लीजिए इसकी ऊपरी परत अब काली हो गई है, ठीक है। तो ये जो प्रभाव पड़ा और ये जो काली हुई है सिर्फ इसकी ऊपरी परत पे हुआ, मतलब इतने ही भाग में हुआ, अंदर चमक बची हुई है, ठीक है। इन धातुओं को काटने के बाद उनके कटे हुए सिरे पर वह चमक देखी जा सकती है, या इन धातुओं को किसी चीज से खुरचने या रगड़ने के बाद वह चमक वापस आ जाती है। तो क्या होता है इसमें? इसमें होता यह है कि जब हम इन धातुओं को देखिए, अभी मैंने आपको दिखाया कि ऊपर की परत कैसी हो गई, <coughs> काली हो गई। अब मैं अगर इसको बीच से काट दूंगी तो ये काला वाला भाग तो ठीक है, ये दो भागों में ऐसे बट जाएगी, और जब ये बटेगी तो इधर वाला भाग ऐसे जब होगा तो यहाँ पे आपको चमक दिखाई देगी। तो काटने पे या फिर उनको खुरचने पे हमको क्या दिखेगी, इनकी धात्विक चमक वापस आ जाएगी, ठीक है। यहाँ तक समझ आया कि इनकी विशेष चमक कैसी होती है, धात्विक चमक कैसी होती है, धातुओं में धात्विक चमक कैसे होती है। अब हम देखते हैं हमारी क्रियाकलाप नंबर थ्री, ठीक है। तो तीसरी क्रियाकलाप में क्या होता है, विभिन्न पदार्थों जैसे कि गत्ता, लकड़ी, तांबे का तार, एल्यूमिनियम की शीट और चौक के छोटे-छोटे टुकड़े एकत्र कर लीजिए, ठीक है। जिन सारी चीज़ों को इन्होंने बोला हम उसके छोटे-छोटे से टुकड़े ले लेंगे और इकट्ठा कर लेंगे। क्या इनमें से कोई चमकीली चीज़ दिखाई पड़ती है? अब बताइए, क्या आपको इन सभी में से कुछ चमकीला सा दिखाई देगा? तो देखती हूँ मैं भी, तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तांबे का तार मुझे चमकीला दिखेगा और एल्यूमिनियम की जो शीट है वो भी मुझे चमकती हुई सी दिखेगी। चमकीले पदार्थों को के समूह को पृथक कीजिए। अब हम इनको अलग कर देते हैं, तांबे का तार और एल्यूमिनियम की शीट, ये दो कैसी हैं, इन दोनों में हमको चमक नजर आएगी, ठीक है। तो मैंने इन दोनों का अलग समूह बना दिया। अब क्या बोल रहे हैं, अब जैसे ही आपके शिक्षक प्रत्येक पदार्थ को दो भागों में काटें, ताजे कटे पृष्ठों को ध्यान से देखिए, आपने क्या पाया। अब आप अपने शिक्षक को, यहाँ पे शिक्षक की जगह आप खुद भी हो सकते हैं, और इनको जब दो भागों में काटेंगे तो आप क्या देखेंगे, क्या इन पदार्थों में कुछ के ताजे कटे पृष्ठ चमकीले हैं? इन वस्तुओं को भी चमकीले पदार्थों के समूह में सम्मिलित कीजिए। अब आप देखेंगे यहाँ पे गत्ता है, लकड़ी है, चौक है, हम इन सबको ले लेंगे। फिर जब हम इन सबको तोड़ेंगे तो इनमें से जिसमें भी हमको चमक दिखाई देती है हम उसको भी किसमें ले लेंगे, चमक वाली श्रेणी में ले लेंगे, मतलब कि इनको भी हम धातु में ले लेंगे। पर बेटा गत्ते को काटने पे चाहे कोई सा भी गत्ता हो, अगर हम उसे बीच से तोड़ेंगे, साइड से तोड़ेंगे, कहीं से भी तोड़ेंगे, हमें उसमें किसी तरह की कोई चमक देखने को नहीं मिलेगी। इसी तरह से लकड़ी की बात करें तो लकड़ी में क्या आपको कोई चमक देखने को मिलेगी? तो लकड़ी में भी धात्विक चमक नहीं होती है। तांबे के तार और एल्यूमिनियम की शीट को बीच से काटने पे आपको एक चमक जरूर दिखाई दे, दे सकती है। ठीक है, तो उसको हम किस में सम्मिलित कर लेंगे? उसको हम चमकीले पदार्थों की श्रेणी में या उसके समूह में सम्मिलित कर लेंगे। आगे देखें, क्या आप इन पदार्थों में इसी प्रकार की कोई चमक अथवा द्वितीय देखते हैं? द्वितीय यानी कि चमक ही होती है। तो इन अन्य पदार्थ जो हैं, जैसे कि मैंने अभी गत्ता, लकड़ी, चौक की बात की, तो क्या आपको उसमें भी ऐसी चमक दिखेगी? तो नहीं, हमको उसमें ऐसी चमक नहीं दिखेगी। जैसे भी संभव हो सके किसी भी ढंग से इन्हें काटिए। ऐसा आप कक्षा में जितने भी पदार्थों के साथ कर सकते हैं कीजिए, तथा द्वितीयवान तथा द्वितीयहीन पदार्थों की सूची बनाइए। काटने के स्थान पर आप पदार्थों के पृष्ठों को रेगमाल से रगड़ कर भी देख सकते हैं कि वे द्वितीयवान हैं अथवा नहीं। अब यहाँ पर जो दो शब्दों की बात हो रही है, क्या द्वितीयवान और एक है द्वितीयहीन। तो ये जो दो तरह के पदार्थ हैं, द्वितीयवान मतलब कि चमकीले, ठीक है, इसका अर्थ होगा चमकीले, और द्वितीयहीन का अर्थ होगा बिना चमकीले, मतलब कि जिनमें चमक नहीं है। जो बिना चमक के पदार्थ हैं, वो वस्तुएं हैं, वो क्या कहलाएंगी? वो कहलाएंगी द्वितीयहीन। ठीक है, तो द्वितीयवान और द्वितीयहीन हम इस तरह से और भी अपने आसपास के पदार्थों को देख सकते हैं, जान सकते हैं। अगर हम उन्हें तोड़ नहीं सकते तो इन्होंने एक और तरीका बताया है कि रेगमाल जो है वो एक तरह का पेपर होता है, उसका इस्तेमाल कीजिए और उनको उनके ऊपर उससे रगड़ दीजिए तो उनकी ऊपरी परत हट जाएगी, और अगर उसके अंदर वो आपको चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं तो मतलब कि वो क्या है, मतलब कि वो धातुएं हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए आपको एक चित्र में दिखाया गया है कि धातुओं के टुकड़ों को उनकी द्वितीय देखने के लिए काटना। देखिए ये पूरा कैसा दिख रहा है हमें, भूरे कलर का दिख रहा है, ठीक है। और जब इन्होंने यहाँ बीच से इसको काटा तो देखिए अंदर इसको स, इसका जो सफेद भाग दिख रहा है ये क्या है, ये चमकता हुआ दिख रहा है। तो इस तरीके से धातुओं को टुक, के टुकड़ों को काट करके उनकी चमक का पता लगाया जाता है। ठीक है, तो ये आपको दिखावट वाला गुण समझ आया, धातु अधातु, धातुओं की चमक। तो हमने पदार्थों के गुणों के बारे में जान लिया, और भी ज़्यादा गुणों के बारे में जो हमने आज देखे हैं उनके बारे में जानेंगे हम Next Video में। तो बच्चों इसी तरह के और वीडियोस के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप के साथ।
मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ मैग्नेट ब्रेन्स पर आपको मिलते हैं कई सारे top courses high quality education के साथ, और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में मिलते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको किसी भी तरह की कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। बच्चों, अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।